जादूई टीवी पुरानी टीवी पर जाती है जो इतने सालों तक कूडे में पड़ी थी फिर भी चमचमा रही थी टीवी तो देखू जैसे एकदम नहीं हो हाँ बाबुजी को टीवी देखना बहुत पसंद था उनका सपना था कि वो टीवी पर आए एक बार मौका भी था जब वो अपने गाउं के गाने सुनाने किसी चैनल पर जाने वाले थे पर मैं और मेरा भाई लड़ पड़े और बाबुजी को गहर पर ही रुखना पड़ा चला के देखें क्या? हाँ हाँ क्यों नहीं? देख लेते हैं पर शायद ही चले बाबुजी ने उस लड़ाई के दिन के बाद टीवी देखना ही जोड दिया था टीवी चालू करने के लिए उसमें केबल वायर लगा दिया जाता है एक न्यूस चनल चालू हो जाती है स्वर्क की सीड़ी के रास्ते हैं तीन तीनों के तीन रास्ते हैं संगीन पहला रास्ता है साप की बीन दूसरा रास्ता घर में बिचा कालीन तीसरा रास्ता केलकटा से चीन ये क्या बगबास ख़बर है कुछ अच्छा लगा दो अरे आप बोलो तो सही कोई अच्छी खबर सुना देता हूँ मेरो तो काम ही खबर देना है अरे वापरे टीवी बात कर रही है हाँ यह न्यूस बाला मुझसे हाँ हाँ आप से ही तो बात करूँगा ना आपके घर में हूँ तो अरे यह सपना है क्या तुम हमसे बात नहीं कर सकते अरे सपना नहीं भाई सहाब यह टीवी जादोई टीवी है बोलो क्या खबर सुननी है वह अन्ना ब्रेक लेने का टाइम आ जाएगा सुप्रिया घबरा के टीवी बंद कर देती है वह क्या था हरे एक बार और चालू करके देखे फिर से बात करेगा तो चैनल बदल देंगे सुप्रिया फिर टीवी चालो कर देती है आरे ऐसा कोई मुँपे टीवी बंद करके जाता है क्या मुझे बुरा लगा आपका नीचर चाय पानी तो पूछो सुप्रिया टीवी के बटन से चैनल बदल देती है अब टीवी पर एक फिर्म चल रही है आरे ये तो सुर्यब अंश्रम है ना हाँ और ये ठाकुर को जहर की खीर दे दी और उसको पता भी नहीं है ए भाई खीर मत पीना उसमें जहर है मत पीना ठीक है महाशरी जैसा आपका है हाँ हाँ आपकी बात मैन ली पूरे पिक्चर ही अब तो बदल जाएगी मतलब ये सच में जादू ए टीवी है तभी वहां कबाड़ी आ जाता है भाया टीवी के डेड़ सो रुपे दुगा चलेगा अरे डेड़ करोड में भी ना दे तुमको ये टीवी हम अरे डेड़ करोड खरिदने को होते तो तुमारे घर में ये पानी चाय नहीं पीता अमबानिया टाटा के घर बैठा कोल्ड कॉफी पीता रोहित कबाडी का हिसाब करके उसे वहां से चलता करता है और अपने भाई शर्शी कांद को फोन लगा के बिलाता है शर्शी थोड़ी ही देर में वहां पहुँच जाता है क्या हो गया भाईया? अरे बाबुजी का टीवी याद है? हाँ हाँ, जिसमें घुसे रहते थे हमेशा वो और अपने को कुछ नहीं देखने देते थे अरे वो अब जाद हुई टीवी बन गया है वहाईया, आपकी बक्वास करने की आदत अब तक नहीं गई अरे आपके घर में बच्चे हैं, अब थो बड़ो जैसी बात करो रोहित जाके टीवी चालू कर देता है टीवी पर एक जादू का शो हो रहा है, जिसमें एक जादूगर है अब मैं अपनी टोपी में इसे कबुतर निकालूँगा टीवी से कबुतर निकलता है और श्रश्रिकान के सर पर आकर बैठ जाता है बाईया, ये क्या हो रहा है, बाईया इसे उड़ाओ एक कबुतर, जा, जा, कबुतर, चल निकल अब मैं टोपी में से साप, साप सुनते ही शश्रिकान काम जाता है और भाग के टीवी बंद कर देता है बाईया, सौरी बाईया, मैं समझ गया, ये जच में जादूई टीवी है पर एक बाई और ट्राई करते हैं, पर भाबी कोई दूसरा चैनल लगावा, जिसमें डर ना लगे सुप्रिया टीवी चला देती है और नियूज लगा देती है अरे कितने दिनों बाद मुझे याद आया, बताईये क्या खबर सुनाओ, और ये नया आदमी कौन है ये मेरा भाई है, शर्शिकान ओ, येस, वही है ना, जिससे तुम लड लिये थे किसी बात पे और तुम्हारे बुड़ाओ पिताजी गुसा हो गए थे और टीवी को सन्यास दे दिया था हैं, तुमको कैसे पता ये सब इस टीवी में रहने वाले आदमी से लेकर कब उतर तक को तुम्हारे बाबुजी और तुम्हारी बाते पता है इसलिए तो ये जादवी टीवी है ये टीवी क्या कर सकती है वैसे तुम जो मांगो दे सकती है कहानी बदल सकते हो, खबर बदल सकते हो, कोई चीज मांग सकते हो हारे भाया, ये टीवी मैं लेकी जा रहा हूँ बाबुजी का लडला तुम मैं इह था न और ऐसे कैसे, मैं बड़ा बेटा था, अब तक मेरे घर में टीवी थी न, अब तक कहा गये थे पिताजी के लड़ले, तुम्हारे गलती का ऐसास भी है अरे भाईया ज्यादा न बोलो बना भूल गये, आपके दाद तोड़ दिये थे मैंने उस लड़ाई में मेरी बीवी के सामने मेरी बेज़त ही करता है, रुक दोनों भाई हाथा पाई पे उतर जाते हैं, रुक बताता हूँ तुझे के कौन बड़ा है अरे छोटे का दम तो देख लीजे आप ये खबर आपके बाबुजे को देता हूँ तब ये टीवी अचानक बंद हो जाता है आरे शायर टीवी नाराज हो गया, और लड़ लो, आए बड़े खली बनने टीवी से एक तेज रोश्णी निकलती है और टीवी में बाबुजी दिखाए देते है बाबुजी आप इतना चकरा क्यों रहा है, अपने बाब को नहीं पहचानता क्या ये तो ऐसा ही है बाबुजी, प्रणाम बाबुजी आराच पकर, तुम दोनों ही उल्टे हो तुमारी वज़े से मैंने टीवी में आने के सपने को छोड़ दिया तुमारी लड़ाई की वज़े से और तो और, जितना मैं अपनी बीवी को नहीं देखता था उतना टीवी को देखता था, वो भी छोड़ दिया तुम दोनों की लड़ाई की वज़े से और अब मनने के बाद, जब मैंने टीवी को जादूई टीवी बना दिया तो भी तुम इसका फल लेनी की जगह लड़ रहे हो अरे तुम तो लायक ही नहीं हो अब तुमको बाबाजी का ठुलू भी नहीं मिलेगा बाबुजी चले जाते हैं टीवी बंध हो जाता है रोहित और शशिकान गिरगड़ा के टीवी के सामने हाथ जोड़के बाबुजी को बुलाते हैं पटीवी सिर्फ धुआ निकालता रहता है